पिछले दिनों आतंकियों की ओर से आम लोगों पर किए गए हमले और कई हत्याओं के बाद सुरक्षा बलों की ओर से आतंकवादियों के खिलाफ जोरदार मुहिम चलाई जा रही है। सुरक्षा बलों की संयुक्त टीम की ओर से गुरुवार को श्रीनगर के चनपोरा इलाके में आतंकियों की तलाश शुरू की गई तो encounter शुरू हो गया था। जम्मू कश्मीर पुलिस और सीपी सीआरपीएफ के घेरे वाले इलाके में आतंकियों की मौजूदगी के बारे में विशेष इनपुट मिले थे, जिसके बाद श्रीनगर के चनपोरा इलाके में उस समय encounter शुरू हो गया जब वहां घेराबंदी की जा रही थी। आतंकवादियों की ओर से सुरक्षा बलों पर फायरिंग भी शुरू की गई, जिसके परिणाम स्वरूप encounter शुरू हो गया। पिछले कुछ दिनों में सुरक्षा बलों की ओर से आतंकियों के खिलाफ मुहिम लगातार चलाई जा रही है। बुधवार को भी जम्मू कश्मीर में दो अलग-अलग जगहों पर encounter हुए और चार आतंकी मारे गए। पहले शोपियां में, फिर कुलगाम में encounter में दो-दो आतंकी मारे गए थे। शोपियां में बुधवार को हुए encounter में सुरक्षा बलों ने दो आतंकियों को ढेर कर दिया, लेकिन इस encounter में तीन जवान भी जख्मी हो गए थे। इनमें से एक जवान अस्पताल में इलाज के दौरान शहीद हो गया, जबकि दो जवानों का इलाज अब तक चल रहा है। जम्मू कश्मीर में पिछले एक पखवाड़े में आतंकियों के खिलाफ ग्यारह encounter हुए हैं। इन एनकाउंटर्स में अब तक सत्रह आतंकी मारे जा चुके हैं। कुलगाम encounter के बारे में जम्मू कश्मीर पुलिस ने बताया है कि पुलिस और सेना ने कुलगाम के लश्कर के जिला कमांडर और एक अन्य को मार गिराया, जो बिहार के दो गरीब मजदूरों की हत्या में शामिल था। यानी ये कहा जा सकता है कि जम्मू कश्मीर में सेना का सर्च ऑपरेशन लगातार जारी है। आतंक को मुंह तोड़ जवाब देने के लिए सुरक्षा बल पूरी तरह से तैनात हैं। तमाम आतंकी मारे गए हैं। बताया जा रहा है कि पिछले कुछ दिनों में ग्यारह मुठभेड़ हुई है। इन ग्यारह मुठभेड़ में करीब करीब सत्रह आतंकी सेना के जवानों ने मार गिराए हैं। हालांकि इसमें कई जवान शहीद हुए हैं। आपको बता दें कि जम्मू कश्मीर में पिछले दिनों टारगेट किलिंग काफी ज्यादा बढ़ गई थी, जिसको लेकर देश भर में चिंता व्याप्त थी और देश भर में कई तरह के विरोध प्रदर्शन हो रहे थे और साथ ही साथ ये कहा जा रहा था कि जो टारगेट किलिंग हो रही है इसके खिलाफ जल्द से जल्द एक्शन लिया जाना चाहिए और इसका बदला लिया ना जा, लिया जाना चाहिए, जिसको लेकर लगातार हम देख रहे हैं कि घाटी में सेना के जवान पूरी तरह से अलर्ट हैं और चुन चुन कर आतंकियों को मौत के घाट उतार रहे हैं।